रोज सुबह उठने के तुरंत बाद बोले ये दो लाइन का मंत्र, पूजा पाठ करने की भी कोई जरूरत नहीं। आप तो जानते ही होंगे कि हमारे शास्त्रों में मनुष्य की दिनचर्या के बारे में महत्वपूर्ण नियम बताए गए हैं। अगर जो शास्त्रों में बताए गए नियमों के अनुसार दिन का आरंभ किया जाए तो मनुष्य अपने जीवन में सकारात्मक परिवर्तन ला सकता है। कहा जाता है कि यदि दिन की शुरुआत अच्छी हो तो पूरा दिन अच्छा जाता है। हालांकि आज के समय में लोग शास्त्रों में बताए गए नियमों का पालन नहीं कर पाते हैं, लेकिन सुबह के समय यदि कुछ कार्य नियमपूर्वक किए जाएं तो जीवन की परेशानियां कम होने लगती हैं। मंत्र जाप करने के फायदे। आपको बता दें कि ज्योतिष और शास्त्रों में एक ऐसे कार्य और मंत्र के बारे में बताया गया है जिसका प्रतिदिन सुबह उठते ही जाप करने से आपके पूरे दिन के सभी कार्य बिना किसी विघ्न बाधा के सफल हो जाते हैं और आपका पूरा दिन अच्छा जाता है। तो आइए जानते हैं कि आखिर कौन सा मंत्र है। मनुष्य को जल्दी उठना चाहिए, पूजा पाठ करना चाहिए, ये तो आप सभी को पता है, लेकिन इसके अलावा भी एक कार्य है जो सुबह उठने पर सबसे पहले करना चाहिए। बता दें कि शास्त्रों में एक ऐसा उपाय बताया गया है जिसे यदि सर्वप्रथम व्यक्ति द्वारा स्नान करने से पहले यानी कि सुबह आंख खुलते ही किया जाना चाहिए। यदि इस शास्त्रीय नियम को अपने जीवन का हिस्सा बना लिया जाए तो व्यक्ति एक संतुष्ट और सकारात्मक जीवन व्यतीत कर सकता है। जानिए कि प्रातः आंख खुलते ही क्या करना चाहिए। आंख खुलते ही करना चाहिए ये कार्य। शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति को सुबह जागने के बाद सबसे पहले अपनी हथेलियों को एक साथ मिलाकर उनके दर्शन करने चाहिए। आंख खुलते ही सबसे पहले ये कार्य करना है। हथेली देखने से पहले किसी भी वस्तु या व्यक्ति को न देखें। इस कार्य को अपने जीवन का नियम बना लें। इसके साथ ही आपको हथेली देखते समय एक मंत्र का उच्चारण भी करना चाहिए। अपनी दोनों हथेलियों को जोड़कर देखते समय इस मंत्र का कम से कम एक बार जाप अवश्य करें। आप एक से अधिक बार भी मंत्र उच्चारण कर सकते हैं। इस मंत्र का उच्चारण करें। मंत्र कराग्रे वसति लक्ष्मीः कर मध्ये सरस्वती करमूले तु ब्रह्मा प्रभाते कर दर्शनम। मंत्र का ये है अर्थ। इस मंत्र का अर्थ ये है कि हथेलियों के अग्रभाग में माँ लक्ष्मी, मध्य भाग में विद्यादात्री सरस्वती और मूल भाग में भगवान गोविंद ब्रह्मा का निवास है। प्रभात यानी सुबह का समय में मैं इनका दर्शन करता हूँ।